विरोधी पक्ष के लोग अभी भाजपा में आ रहे हैं, ये सबको पसंद नहीं आ रहा है जो भाजपा को फॉलो करते हैं उनको। तो उनके लिए ये वीडियो है कि क्या भाजपा में बदलाव होने वाला है या कुछ ऐसा होने वाला है कि जिससे भाजपा की स्ट्रैटेजी बदलने वाली है। भारत सरकार में भी कुछ बदलाव होने वाला है या नहीं, ये अभी हम लोग देखेंगे कुंडली के माध्यम से, जो हमारी भाजपा की और भारत की कुंडली है उस हिसाब से। नमस्कार, मैं आभा करंदीकर आपका अनुचरणी आभाश्री के यूट्यूब चैनल पे स्वागत करती हूँ। आपने अगर ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इस चैनल से हम लोग पॉलिटिकल prediction देखते हैं कुंडली के हिसाब से। तो आज देखते हैं कि BJP सरकार कुछ बदलाव लाने वाली है या नहीं। ये शनि जो वक्री हुए हैं, शनि महाराज जो वक्री हुए हैं, वो क्या कर रहे हैं। शनि वक्री का मैंने तो पहले वीडियो डाला था, तो अभी वही अभी डिटेल में बात करेंगे कि क्या होने वाला है। आप सबको तो मालूम है, जो आप मीडिया से देखते हैं कि सभी जगह नाराज़ है, सब BJP के लोग नाराज़ है, संघ परिवार भी नाराज़ है कि जो हिंदुत्व की धारा लेके जो BJP आगे जा रही है उसमें जो विरोधी गट के लोग भी शामिल हो रहे हैं। तो इसके लिए कुछ चेंजेस होने वाले हैं कि नहीं, वो देखने वाले हैं। पहले देखते हैं हम लोग भारत की कुंडली जो मकर वृषभ लग्न की है, जो 15 अगस्त की कुंडली है, वो देखेंगे। उसमें अगर देखा जाए तो टेंथ हाउस में शनि वक्री है, मतलब जिस जगह से हम लोग सरकार सत्ता देखते हैं उधर ही शनि वक्री है। मतलब उसी जगह ये तय होता है कि जो शनि महाराज है वो जो भी गलत हो रहा है उसे करेक्ट करने का काम करते हैं। तो अभी ये शनि वक्री है और उनकी दृष्टि ट्वेल्थ हाउस पे है, फोर्थ हाउस पे है और सेवन्थ हाउस पे है। फोर्थ हाउस पे है तो जो सामान्य लोग हैं उनके लिए, उनके हिसाब से, उनके लिए उनका विचार करते हुए ये कुछ बदलाव लाएंगे। शनि जब वक्री होते हैं, जिस भाव से होते हैं, जिस जगह पे, जिस भाव में दृष्टि रखते हैं, उधर की जो भी बात गलत होती है वो उसे करेक्ट करते हैं, उसमें बदलाव लाते हैं। और देखा जाए तो राहु, हर्षल, गुरु ये मेष राशि में ट्वेल्थ हाउस में बैठे हैं।
ये भी देखा जाए तो मूल कुंडली में, लग्न कुंडली में गुरु सिक्स हाउस पे है और उसके सामने भी अभी गोचर गुरु है। गोचर हर्षल, गुरु और राहु ये ट्वेल्थ हाउस में है। तो गुरु पे मतलब ओरिजिनल गुरु के ऊपर अभी गोचर गुरु की दृष्टि आ रही है। तो ये भी क्या करेंगे, तो ये प्रोटेक्ट करेंगे, जो भी ये सरकार है उसे प्रोटेक्ट करेंगे। हम लोग एक बात देखते आ रहे हैं बहुत से वीडियो में कि सत्ता बदल होने वाला है या कुछ ऐसा बड़ा होने वाला है। तो क्या बड़ा होने वाला है? तो ये सत्ता तो बदल नहीं होगी, ये तो सभी जानते हैं कि सत्ता बदल नहीं होने वाली। लेकिन सत्ता के लिए जो भी है, ये राहु के साथ होने के कारण कुछ ऐसा उल्टा सुल्टा काम करके सत्ता में रहना या सत्ता में कुछ आगे बढ़ना, ये सब दिखाई देता है। और ये हर्षल के कारण ये अचानक होने वाला है। मैं ये बात बताना चाहती हूँ कि अगर हम लोग भारत की कुंडली देखे जाए तो भारत में अभी जो भी राज्य है, ये राज्य में जो भी BJP के लोग हैं, जो जिन्हें पदभार दिया है ये BJP के लोगों को, उनका उनमें बदलाव होगा ऐसा दिखाई देता है। क्योंकि फोर्थ हाउस में मंगल और शुक्र है। फोर्थ हाउस में जब मंगल और शुक्र रहते हैं तो मंगल का, मंगल की दृष्टि अगर देखा जाए तो सेवन, टेन और इलेवन पे आने वाली है। सिंह राशि पे आ रही है ये मंगल शुक्र की, मंगल शुक्र तो गोचर में अभी फोर्थ हाउस में है। तो ये वहाँ पे अभी बदलाव लाएँगे। मतलब एक यहाँ देखा जाए तो विरोधी गट देखे जाते हैं फोर्थ हाउस में और वहाँ मंगल है तो विरोधी गट में आ, उनका मतलब तोड़ना, उनका उन, उनके लोगों को अपने साथ लेना, इस तरह का जो ये भी खेल चल रहा है वो ये मंगल शुक्र कर रहे हैं सिंह राशि में। मंगल तो हम लोग बोलेंगे कि बार बार आते हैं, लेकिन इसके ऊपर शनि की दृष्टि आ रही है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। शनि मंगल समसप्तम योग हुआ है, मतलब एक दूसरे के सामने सेवन्थ हाउस में बैठे हैं। जब ऐसे दो पाप ग्रह सामने आते हैं तो बहुत बड़ा बदलाव लाना चाहते हैं या कुछ मतलब गलत होगा या कुछ ऐसा होगा, ऐसा चलता है। ये गलत नहीं क्यों हो रहा है? क्योंकि ये ओरिजिनल गुरु के ऊपर गुरु की दृष्टि चल रही है, इसलिए ये नीति में बदलाव कर रहे हैं। ये सरकार अपनी नीति में बदलाव कर रही है क्योंकि जो उन्होंने महत्वाकांक्षा से जो भी डिसीजन लिए हैं और जो उन्हें आगे बहुत सालों तक वो चलाना है या कुछ बदलाव करना है अपने अगर देखा जाए तो सब लोगों के, के लिए तो ये गुरु ये काम कर रहे हैं, लेकिन उसके लिए ये शनि अपना अस्तित्व रखने के लिए ये मंगल के साथ अभी ये तोड़फोड़ चल रही है। फिर भी ऐसा लगता है जब गुरु की दृष्टि गुरु पे जाती है तो गुरु क्या है, बृहस्पति क्या है, ये सीनियर लोग हैं, मतलब जो उनको सलाह देते हैं ये गुरु, उनको ये पसंद नहीं आ रहा है, फिर भी ये चल रहा है। शायद अभी ऐसा दिख रहा है कि ये जो उनको उनको सलाह देने वाले जो लोग हैं, जो उनका मोटिवेशन करने वाले लोग हैं, वो इसे करेक्ट करेंगे, ऐसा लग रहा है। क्यों? क्योंकि ये गुरु के ऊपर गुरु दृष्टि है, जो ये चल रहा है उसे करेक्ट करेंगे, ऐसा मुझे लगता है। मूल कुंडली में केतु सप्तम भाव में है और लग्न में तो राहु है, जो आपको भी मालूम है, और यही गोचर में उनके व्यय भाव में आए हैं, मतलब छठे भाव में केतु है अभी और बारहवें भाव में राहु है। तो सप्तम भाव में जो केतु बैठे हैं, जो उसकी पावर है वो कम होती जा रही है, मतलब जो विरोधी लोग हैं उनकी, जो सामने वाले लोग हैं उनकी पावर कम होती जा रही है। ऐसे ये अभी के गोचर ग्रह भारत की कुंडली में दिखाई देते हैं। मतलब मंगल और शुक्र का अगर देखा जाए फोर्थ हाउस में तो ये विरोधी गट से बगावत होना, क्योंकि मंगल है ना तो बगावत करेगा ही, उसमें फूट आना, इस तरह का हो रहा है। और समसप्तम होने के बाद कारण शनि और मंगल समसप्तम होने के कारण कि कुछ तो ऑपरेशन करके उसे करेक्ट कर रहे हैं, जो मैं बार बार बता रही हूँ कि शनि क्या कर रहा है तो करेक्शन कर रहा है, जो हम लोगों को भी मालूम है। अगर हम लोगों ने BJP की कुंडली देखी जाए तो BJP की कुंडली में भी आ, ये दिखाई दे रहा है कि टेंथ हाउस में गोचर से नेपच्यून है, इलेवेंथ हाउस में अभी गुरु राहु हर्षल है, नाइन्थ हाउस में शनि है जो अभी वक्री है, और मंगल शुक्र जो है वो थर्ड हाउस में है। ये अगर देखा जाए तो पश्चिमी देशों में देखते हैं कि लाभ भाव में, मतलब इलेवेंथ हाउस में उससे संसद, मतलब राजदूत, राष्ट्रीय लक्ष्य, उद्देश्य जो भी है वो इलेवेंथ हाउस में देखते हैं। हम लोग जो देखते हैं वो टेंथ हाउस से देखते हैं संसद, लेकिन बाहर के लोग जो देखते हैं भारत के बाहर के, वो इलेवेंथ हाउस में दिखते हैं। अगर ये सोच देखा जाए तो अभी गोचर शनि के अभी नाइन्थ हाउस में है, तो नाइन्थ हाउस भी इसी तरह एक्टिवेट हो रहा है कि जिसकी दृष्टि अभी जो दश का स्वामी है गुरु, जो तृतीय भाव में मूल कुंडली में बैठे हैं, गुरु और मंगल शनि, इनके ऊपर दृष्टि जा रही है। मतलब शनि मूल कुंडली में शनि के ऊपर शनि की दृष्टि जा रही है और मूल कुंडली में शनि के ऊपर से मंगल और शुक्र गोचर से जा रहे हैं, गुरु के ऊपर से भी गोचर जा रहा है। तो अगर देखा जाए तो तृतीय भाव भी एक्टिव हो रहा है। तृतीय भाव से अगर देखा जाए तो BJP का जो विस्तार है वो विस्तार करने के लिए मंगल शुक्र एक साथ आ रहे हैं तृतीय भाव में, तो विस्तार करते हुए मंगल शुक्र के कारण दूसरे लोगों को शामिल करना और अंतर्गत फूट पड़ना ऐसा दिखाई देता है। फूट मतलब नाराज़गी ऐसा हम लोग बोलेंगे ये, क्योंकि ये मंगल जो है वो तृतीय हाउस में लेकिन गुरु के ऊपर से जा रहे हैं, इसके कारण पूरी ऐसा नहीं होने वाला कि BJP टूट गई, जैसे कि अभी राष्ट्रवादी का हम लोगों ने देखा है कि दो गट हो गए, दो गुट हो गए, shivsena का भी ऐसा हम लोगों ने देखा है, वैसे ही भाजपा का बिल्कुल नहीं होगा। लेकिन नाराज़गी तो दिखाई देती है, जो उनका प्रचार प्रसार करने वाले जो लोग हैं उनमें नाराज़गी दिखाई देगी। और वही करेक्शन अभी क्या कर रहा है तो गोचर गुरु की पांचवी दृष्टि इस और मूल कुंडली के गुरु गुरु पे आ रही है। ये मैं BJP की बात कर रही हूँ। तो मतलब वही गुरु अभी करेक्शन करेंगे, वही गुरु संभाल के अभी बदलाव लाएंगे, उनके नीति में बदलाव लाएंगे। जो अभी उन्होंने नीति देखी थी कि सभी को साथ लेना है, क्या करना है, तो वो तो करेंगे, लेकिन अपने अंतर्गत जो बदलाव होने चाहिए, जिनको प्रभारी बनाया था, दूसरी जगह डाला था, जो सीनियर लोग हैं उनको नाराज़ किया था, उनके ऊपर जूनियर जो भी है प्रभारी बिठाए थे, वो शायद बदल सकते हैं, ऐसा दिखाई दे रहा है। क्योंकि क्या है, नवम भाव में जो शनि वक्री है ना, वो पब्लिक रिलेशन का काम करते हैं। तो पब्लिक रिलेशन के लिए जो भी बदलाव लाना, क्योंकि शनि वक्री वहाँ बैठे हैं, तो पब्लिक रिलेशन के लिए जो भी बदलाव करने पड़ेंगे वो 2024 का इलेक्शन सामने देख के ही कर रहे हैं, ऐसा दिखाई दे रहा है। क्यों तो ही तो ही 2024 में ज़्यादा सीट से BJP आएगी आएगी इसलिए क्योंकि ये अभी जो चल रहा है ना वो करेक्शन होके वो आने वाली है। मूल कुंडली में दशम भाव में रवि है, उसके ऊपर से नेपच्यून जा रहा है, नेपच्यून गोचर नेपच्यून जा रहा है, तो वो गूढ़ता से जो जिनके जिनके ऊपर प्रभार दिया है, प्रभारी बनाया है, जो जो राज्यों में चेंजेस किए हैं, बदलाव किए हैं, जो अचानक से किए हैं, जो बाहर के लोगों को भी प्रभारी बनाया है और BJP के लोगों को साइड ट्रैक किया है, तो वापस चेंजेस होंगे ऐसा दिखाई दे रहा है। मतलब जो भी उच्च अधिकारी है, शासक है, उनका उनमें बदलाव होने वाला है। ये अभी आज, मतलब आज से ही मैं बोल रही हूँ कि ये आपको दिखाई देगा कि इतना बदलाव होने वाला है। BJP की अगर दशा देखी जाए तो चंद्र शनि, चंद्र बुध ऐसी है। चंद्र अष्टम भाव में है, माफ़ कीजिए, चंद्र छठे भाव में है। शनि की जो अंतर्दशा है वो शनि अष्टमेश है, शनि तृतीय भाव में बैठे हैं और नवमेश है। अष्टम भाव में मतलब बहुत बुरा टास्क चल रहा है उनका कि क्या करे क्या नहीं करे, इस तरह से चल रहा है जो अंतर्दशा बोल रही है। तो अगर देखा जाए चंद्र शनि क्या कहता है कि ये उनको बहुत बड़ा टास्क है। हम लोग तृतीय भाव से अगर देखा जाए तो BJP के बाजू वाले जो थोड़ा बहुत उनके विचारधारा को एक्सेप्ट कर सकते हैं, ऐसे उनके मतलब दोस्त बोले जाते हैं, दोस्त इतने भी नहीं कि जो उनका साथ पूरे साल पूरे लाइफ में पूरे देने वाले हैं, ऐसे भी दोस्त नहीं, लेकिन उनका साथ आएगा जाएगा, इस तरह से होने वाला है। भारत की कुंडली में दशा देखी जाए तो चंद्र शुक्र इस तरह से दशा है, चंद्र महादशा है, शुक्र अंतर्दशा है। अगर देखा जाए तो चंद्र जो है वो थर्ड हाउस में है, थर्ड हाउस का ही स्वामी है। और शुक्र देखा जाए तो शुक्र थर्ड हाउस में बैठे हैं और सिक्स हाउस हाउस और लग्न लग्नेश है। मतलब सिक्स हाउस में मतलब कंपटीशन में जो भी लोग हो रहेंगे उनके ऊपर दबाव लाना और उनके ऊपर पराक्रम स्थान है थर्ड हाउस, ये एक्टिव हो रहा है। तो मतलब इस तरह से वो पराक्रम करेंगे। ये भारत सरकार की कुंडली कह रही है कि जो सरकार में बैठे हैं वो अपने अपने में ही बदलाव करके फिर से बड़ा प्लान बना के लोगों के सामने आएंगे। BJP का जो भी अभी हुआ कर्नाटक में हुआ, आपने देखा होगा कि सरकार BJP को कितना नुकसान हुआ है। तो ये नुकसान अभी ना हो, 2024 में बाकी की जगह ना हो, या अभी भी जो इलेक्शन आ रहे हैं वो वहाँ गुजरात में आ रही है, जहाँ भी आ रही है, तो वहाँ पे ना हो, इसलिए ये BJP और भारत सरकार की कुंडली ये कह रही है कि अंतर्गत बदलाव होगा, सत्ता बदल नहीं होगी। मैं फिर से कहती हूँ, सत्ता बदल नहीं होगी। बहुत से लोग करते कहते हैं कि दशम भाव में शनि आए तो सत्ता बदल होगी, तो ये सत्ता बदल नहीं होगी, क्योंकि ये बृहस्पति और शनि दोनों मिला के वो एडजस्ट करेंगे और फिर से नया 2024 साल में नया रिकॉर्ड करेंगे, ऐसा ये कुंडली कह रही है। तो अभी देखते हैं क्या-क्या बदलाव होने वाला है। ये जो है कि ये सामान्य लोगों को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला इस बदलाव से, लेकिन BJP के लोगों को तो बहुत फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि जो नाराज़ है उनकी नाराज़गी निकाली जाएगी, जो उनके विरोधी लोग हैं वो भी उनके साथ देंगे। और ये सब मिला के वो सोच रहे हैं कि जो बिल्स पास करना है उसके लिए जो मेजॉरिटी चाहिए वो कैसे हासिल करें। और इसी खाली इसी कारण विरोधी गट के लोग जिनकी एक विचार नहीं होने के कारण भी उनका साथ ले रहे हैं। ये कृष्ण नीति ही बोली है कि जो अपनों का हासिल करना है अच्छे के लिए, तो उसके लिए जो भी बदलाव करना चाहिए वो अभी BJP और भारत सरकार कर रही है। और उनका जो गुरु है, मार्गदर्शक है, वो तो आप जानते ही हैं, तो वही अभी शायद मेन रोल पे आएंगे, वही शायद BJP को करेक्ट करेंगे, ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है। देखते हैं अभी क्या हो रहा है क्या नहीं, और मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।